Everyone, welcome to my channel review and tips. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Khadi naturals herbal skin toner और रोज़ वाटर का रिव्यू। चलिए फिर वीडियो शुरू करती हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप एक hundred percent pure rose water को सर्च कर रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छा प्योर रोज़ वाटर है और ये स्किन टोनर का काम करता है, बहुत अच्छे से आपकी स्किन को क्लीन करता है और ये हंड्रेड परसेंट पैराबेन फ्री है, केमिकल फ्री है, अल्कोहल फ्री है। और यहाँ पर इस पर लिखा हुआ है herbal skin toner Khadi rose water, तो ये रोज़ वाटर स्किन टोनर का भी काम करता है। और यहाँ पे इस पर लिखा हुआ है cures eczema, revitalize and tones skin, control excess oil. तो अगर आपकी स्किन पर एलर्जी की वजह से ईचिंग होती है, खुजली होती है फेस पे, तो उसको भी बहुत अच्छे से क्योर करता है ये। और और यहाँ पे इसके लिखा है for all types of skin, तो सभी स्किन टाइप वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन ऑयली है, एक्ने प्रोन है, सेंसिटिव है, ड्राई है, तो सभी स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये बिल्कुल केमिकल फ्री है, पैराबेन फ्री है, अल्कोहल फ्री है, तो ये बिल्कुल सेफ़ है। और यहाँ इसकी क्वांटिटी लिखी हुई है two hundred ten M L, दो सौ दस एम एल का है ये। यहाँ इन्होंने साइट दी हुई है तो आप इसको इसकी साइट से भी ख़रीद सकते हैं। और यहाँ पर इन्होंने दिया है herbal skin toner rose water, इसके बेनिफिट दिए हैं। Khadi Natural Herbal Toner के क्या क्या बेनिफिट हैं। Rose water helps maintain the skin pH level and also control excess oil. तो ये आपके फेस से एक्सेस ऑयल को रिमूव करता है, साथ ही साथ आपके स्किन के पीएच लेवल को भी बैलेंस करता है। और it has anti inflammatory property that can help reduce the redness of irritated skin. आपकी स्किन अगर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, बहुत बहुत ही ज़्यादा इरिटेशन होता है आपकी स्किन पे और आपकी स्किन पे रेडनेस हो जाती है, तो ये उसको काफ़ी हद तक रिड्यूस करता है। और get rid of acne, acne problem को भी कम करता है। तो ये आपके फेस से ऑयल को, डर्ट को रिमूव करता है, आपके पोर्स को क्लीन करता है। Rose water helps hydrate, revitalize and moisturize the skin, giving it with that refreshed look. तो, तो इसके यूज़ से रिफ्रेशिंग फील होता है, आपकी स्किन क्लीन लगती है। और ये hundred percent pure rose water है। और इन्होंने रोज़ वाटर के साथ साथ इसमें एलोवेरा एक्सट्रैक्ट भी दिखाया हुआ है। तो बता देती हूँ इसके इंग्रेडिएंट्स हैं purified water, rose extracts, aloe vera extract और बेस दिया हुआ है इसमें। ये इसकी प्लास्टिक बोतल की पैकेजिंग है इसकी। और इसके अंदर आती है ये सील, जिसको कि आपको हटाना होता है।
ठीक है, ये सील हटा देंगे तो आप इसको उसके बाद ही यूज़ करेंगे। ये ऐसे इजी रहेगा यूज़ करने में। तो अगर आप इसको बैग में कैरी करना चाहते हैं तो आप इस सील को लगा लें ताकि लीक ना हो ये। तो आपको इसको कैसे यूज़ करना है, फेस वॉश करने के बाद आपको इसको ऐसे कॉटन पैड पे लेना है, कॉटन पे या कॉटन पैड पे ले लें आप इसको ऐसे, ठीक है, और अपने फेस पे इसको, ठीक है, ऐसे अपने फेस पे इसको लगा लें, ठीक है, पूरे फेस पे अच्छे से हल्के हाथ से, ठीक है, बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं है, बस ऐसे हल्के हाथ से लगा लेना है। तो अगर आपके फेस पे फेस वॉश करने के बाद एक्स्ट्रा डर्ट ऑयल रह जाता है तो इसको बहुत अच्छे से रिमूव करता है, टोनिंग का भी काम करता है, रोज़ वाटर है तो आपके फेस पे ग्लो भी ऐड करता है। चलिए बात करती हूँ मैं इसके प्राइस की। तो इसका प्राइस है वन थर्टी फाइव रुपीज़, काफ़ी सस्ता है और आप इसको ऑनलाइन परचेज़ करेंगे तो ये और भी ज़्यादा सस्ता मिल जाता है आपको, वन हंड्रेड टेन के आसपास का ये आपको मिल जाएगा। मैंने नायका सेल से इसको इतने में ही ख़रीदा है। और ये इसकी शेल्फ़ लाइफ लिखी हुई है, इसकी शेल्फ़ लाइफ है, यहाँ पे लिखा हुआ है बेस्ट बिफोर थर्टी सिक्स मंथ्स, तो इसकी तीन साल की शेल्फ़ लाइफ है। और अभी ये अक्टूबर ट्वेंटी की ही नई पैकेजिंग है इसकी, क्लिनिकली प्रोवन है ये और डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, तो हंड्रेड परसेंट आपकी स्किन के लिए सेफ़ है, फॉर एक्सटर्नल यूज़ ओनली। तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूँगी, आप इसको चाहें तो ऑनलाइन मंगा सकते हैं या फिर आप इसको इसकी साइट से भी डायरेक्ट मंगा सकते हैं। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर आपको मेरा वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।